हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel active academy पर। तो आज हम एक और बेहतरीन वैकेंसी के साथ हाजिर हैं आपके सामने, जो आपकी चंडीगढ़ शिक्षक भर्ती 2024 की एक नई वैकेंसी आ चुकी है। टीजीटी की भर्ती आई हुई है। टीजीटी टीजीटी के अंदर आपकी जो है 303 पोस्ट देखने को मिलेगी इस वैकेंसी के अंदर। टीजीटी के अंदर अलग-अलग जो आपके सब्जेक्ट हैं उसके अंदर वैकेंसी निकाली गई है। तो चलिए देखते हैं नोटिफिकेशन, जो आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है इसके अंदर क्या दिया गया है। सबसे पहले बात करें कि ये जो आपका चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट है इसके द्वारा ये नोटिफिकेशन निकाला गया था 9 तारीख को। इसका आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका था 9 तारीख को और इसके फॉर्म है वो भरने स्टार्ट हो गए हैं 26 तारीख से, यानी कि 26 फरवरी के आप से आपके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी लास्ट डेट रहने वाली है 18 मार्च। 18 मार्च तक आप इसका फॉर्म भर सकते हैं और जो आपकी फीस है वो 21 मार्च तक आप जमा करवा सकते हैं। बात करें इसके अंदर जो वैकेंसी है, वैकेंसी अलग-अलग टीजीटी पोस्ट के ऊपर अलग-अलग जो आपके सब्जेक्ट हैं उनके अंदर अलग-अलग वैकेंसी निकली हैं। तो फर्स्ट में जो डीपीई जो आपकी फिजिकल एजुकेशन है उसके अंदर टोटल 35 पोस्ट हैं। इंग्लिश के अंदर आपकी 14 पोस्ट रहने वाली हैं। फाइन आर्ट्स के अंदर 54 पोस्ट हैं। हिंदी के अंदर 17 पोस्ट हैं। होम साइंस के अंदर 19 पोस्ट हैं और मैथमेटिक्स के अंदर 8 पोस्ट हैं। म्यूजिक के अंदर 15 पोस्ट हैं। पंजाबी के अंदर 19 पोस्ट हैं। संस्कृत के अंदर 24 पोस्ट हैं। साइंस medical जो आपकी है उसके अंदर 26 पोस्ट रहने वाली है और non medical के अंदर 48 पोस्ट दी गई हैं। सोशल स्टडीज जो है आपकी उसके अंदर 24 पोस्ट दी गई हैं। तो टोटल आपकी 303 पोस्ट हैं वो टीजीटी के लिए मांगी गई हैं। बात करें आपकी सैलरी की तो आपको बहुत ही अच्छा पे स्केल लेवल 7 का जो पे स्केल रहता है वो देखने को मिलने वाला है। इसके अंदर आपका जो डीओ जोड़ के छियालीस हजार जो आपकी स्टार्टिंग सैलरी रहने वाली है। इसके अंदर जो सब्जेक्ट हैं उनके अंदर देखते हैं कि क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है। अलग-अलग सब्जेक्ट के अंदर अलग-अलग क्वालिफिकेशंस मांगी गई हैं। इसके अंदर जो आपकी जनरल साइंस non medical के अंदर आपको किसी भी यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट होना चाहिए। फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स के अंदर जो आपकी 50% मिनिमम आपके मार्क्स होने चाहिए, 50% मिनिमम होने चाहिए। वही जो आपकी बैचलर जो डिग्री है उसके अंदर आपको दो सब्जेक्ट साइंस या मैथ के अंदर एज ए टीचिंग आपके कम से कम 50 नंबर रहने चाहिए। वहीं आपको सी टेट, सी टेट लेवल टू ये आपका क्वालिफाइंग होना चाहिए। बात करें जनरल साइंस medical के अंदर, तो medical के अंदर आपको जूलॉजी, बॉटनी या केमिस्ट्री, ये तीनों सब्जेक्ट के साथ आपको 50% में आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए। मिनिमम आपको 50% इसके अंदर भी चाहिए। वहीं जो आपकी बैचलर डिग्री है उसके अंदर भी आपको साइंस एज ए टीचिंग होनी चाहिए 50% नंबर के साथ। सी टेट तो सभी में क्लियर होना चाहिए, सी टेट लेवल सेकंड जो आपका पेपर है वो क्लियर होना चाहिए। सोशल साइंस के अंदर यदि हम सब्जेक्ट की बात करें, history, political science, economics, geography, social science, public और साइकोलॉजी के साथ आपका जो है 50% के साथ ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए। इनमें से सात सब्जेक्ट में से आपको दो सब्जेक्ट दो सब्जेक्ट आपके पास होने चाहिए। और बैचलर डिग्री के अंदर जो आपकी सोशल साइंस है वो आज आपकी एज ए स्टडी टेक होनी चाहिए 50% मार्क्स के साथ मिनिमम। इसी तरह आपको मैथमेटिक्स के अंदर, मैथ के अंदर जो आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए, एज ए सब्जेक्ट होना चाहिए आपके पास। इंग्लिश में है, हिंदी में है, पंजाबी में है, संस्कृत में है, डीपीई है जो आपकी होम साइंस, फाइन आर्ट्स के अंदर, और म्यूजिक में भी यही है। म्यूजिक आपका एज ए सब्जेक्ट आपकी ग्रेजुएशन 50% मार्क्स के साथ कंप्लीट होनी चाहिए। अब बात करें कि इसका एग्जाम, तो इसका जो आपका एग्जाम है उसके अंदर आपको दो एग्जाम होने वाले हैं। एक पार्ट फर्स्ट है, part A and part B. तो आपको जो पार्ट ए है उसके अंदर देखने को मिलने वाले हैं जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग और ये जो आपकी मैथ, इसके 12 क्वेश्चन। वहीं आपकी जो इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी है यानी कि कंप्यूटर है आपका, कंप्यूटर के भी 12 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और जो ये आपका टीचिंग अपार्टमेंट है इसके भी 12 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इंग्लिश, हिंदी, पंजाबी लैंग्वेज जो आपकी जो रहने वाली है उसके आपको 14 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। यानी कि जो आपका पहला पेपर होगा उसके अंदर 50 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसके अंदर इंग्लिश के 5, हिंदी के 5 और पंजाबी के 4 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। यदि हम बात करें डी ट्रिपल एस सी का, तो उसका दोनों पेपर साथ होते हैं। और जो आपकी ये चंडीगढ़ की ये जो वैकेंसी है इसके शायद अलग-अलग पेपर होने वाले हैं। पार्ट बी का आपका जो पेपर होगा वो आपका एज ए सब्जेक्टिव जो आपके पास होगा उसका पेपर होगा, शो क्वेश्चन उसके रहने वाले हैं।
आपको पार्ट ए और बी के अंदर क्वालिफाइंग मार्क्स 40 परसेंट जो है आपका दिया गया है और इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग भी रहने वाली है वन फोर्थ, यानी कि आपकी पॉइंट पच्चीस जो है आपकी नेगेटिव मार्किंग रहेगी। अब बात करें कि TGT science non medical, TGT non medical के अंदर आपकी जो है फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स, फिजिक्स के 33 परसेंट, केमिस्ट्री के 33 परसेंट, मैथमेटिक्स के 34 परसेंट, ये आपके जो है 100 परसेंट हो गए हैं। और ऐसे ही साइंस medical के अंदर है जो बोटनी, जूलॉजी और केमिस्ट्री के, बोटनी के 33, जूलॉजी के 33 और केमिस्ट्री के 34 परसेंट, टोटल 100 परसेंट आपको देखने को मिलेंगे। TGT social science, social science की बात करें तो इसके अंदर पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री और ज्योग्राफी, चार सब्जेक्ट हैं आपके यहाँ पे और चारों के 25-25 है, यानी कि 100 क्वेश्चन आपको इसके अंदर सोशल साइंस के अंदर देखने को मिलेंगे। अब हमारी आती है एज लिमिट, तो एज लिमिट जो है इसके अंदर रहने वाली है 21 से 37 साल और वो आपकी काउंट होगी एक एक दो हजार चौबीस के अनुसार। S C, O B C, E W, E S M जो भी आपकी जो कैटेगरी है उसके अनुसार आपको एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है। ये तो हमने पहले भी देख लिया है कि ऑनलाइन जो आपके फॉर्म है वो आप 26 तारीख से भर सकते हैं। आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपना फॉर्म जरूर फिलअप करें और लास्ट डेट से पहले अपनी फीस जमा कराएं। धन्यवाद।